क्या iPhone 13 बहुत सस्ता होने वाला है? क्या iPhone 13 जो made in India होगा, जो श्री पेरम्बदूर नाम की एक जगह पर बनेगा जो कि चेन्नई के पास है, iPhone 13 made in India, right, made in India, Foxconn का कोई प्लांट है वहां पर वो बनेगा, तो इसका मतलब है भारत में बन रहा है तो मैं सस्ता मिलना चाहिए। इसका मतलब है, मेरे से लोग पूछ रहे हैं कि सागर भाई क्या iPhone 13 जो made in India होगा, पता नहीं किसी ने यूट्यूबर ने किसी ने वीडियो बना दी होगी तो फिर लोगों के दिमाग में है, क्या वो मुझे पंद्रह हजार का मिल जाएगा? मतलब iPhone 13 पंद्रह हजार का, भाई iPhone 13 पंद्रह हजार का कैसे मिलेगा आपको? क्या परेशानी है कि अगर भारत में भी आईफोन बनता है तो भी आपको सस्ता नहीं मिलेगा? ये बैड न्यूज है, बट सच्चाई आपको जानने का हक है भाई। तो बात करते हैं, भारत सरकार ये चाहती है कि आप आईफोन भाई बनाओ, हमारे INDIA में ही बनाओ, लेकिन जो कच्चा माल जो लगता है ना उसे आप बाहर से मत मंगाओ, क्योंकि नॉर्मली क्या होता है कि यहां पर फोन असेंबल होते हैं, जो कच्चे माल जो पार्ट्स आते हैं, जो चीज आती है वो बाहर से आती हैं, चाइना से आती हैं, या अगर साउथ कोरियन कंपनी है तो साउथ कोरिया से आती हैं। वो पार्ट्स आते हैं और INDIA में सिर्फ असेंबल होते हैं। इससे लोगों को जॉब मिलती है INDIA में, ये सब चीज़ बोलते हैं, INDIA में डेवलप होता है तो कुछ थोड़े से ड्यूटीज़ वगैरह उनको टैक्सेस वगैरह शायद कम देने पड़ते होंगे, तो वो थोड़ा सा कम रेट उनको पड़ता है। बट भारत ये चाहता है कि भाई अगर यहाँ बना रहे हो तो ठीक है, यहाँ के आप वर्कर्स इस्तेमाल कर रहे हो, यहाँ की ज़मीन इस्तेमाल कर रहे हो, तो जो कच्चा माल जो आप ले रहे हो ना वो भी यहाँ का इस्तेमाल करो। इससे क्या होगा, यहाँ का हमारा प्रॉफिट जो है बढ़ेगा। लेकिन इस चीज को होते हुए ये स्पेशल टैक्स में रिलैक्सेशन चाहते हैं। वो चाहते हैं कि भाई ठीक है हम ऐसा करेंगे, लेकिन हमको जो टैक्सेशन है, जो टैक्स हो रहा है जो गवर्नमेंट का, गवर्नमेंट का, उसमें भारी रियायत, मतलब वो चाहिए, कंसेशन चाहिए, कम कर दो भाई, टैक्स बहुत कम कर दो, तब हम यहाँ पूरे तरीके से ऐसा बनाएंगे और तब शायद हमें वो आईफोन सस्ते मिले। अब वो भी इतने सस्ते नहीं मिलेंगे। iPhone 13 पंद्रह हजार को आपको कोई नहीं दे सकता मेरे दोस्त, कितना भी कम कर लो, कितना भी टैक्स कम कर ले। हालांकि गवर्नमेंट के इस टैक्स और इस चीज़ को लेकर और कंपनी के उसमें आ, मतलब मतभेद हो रहे हैं और वो कुछ तालमेल हो नहीं पा रहा है, इस वजह से पूरे तरीके से आईफोन नहीं बन रहे हैं और डीले हो गया। अब खुद एप्पल ने भी ऑफिशियल स्टोर खोलने का सोचा था, बस कोविड वगैरह आ गए तो फिर वो हो नहीं पाया, राइट। अब क्यों सस्ते नहीं मिलेंगे? देखो भाई, स्टीव जॉब्स ने आईफोन निकाला था, वो प्रीमियम फोन निकाला था। ये जो फोन निकाला था ना, ये ये चीज के साथ नहीं निकाला था कि सस्ते से सस्ते रेट पर फोन मिले ना, उनका ये कभी विजन था ही नहीं। उनका ये विजन कभी नहीं था कि वो फोन को सस्ता कर सके। उनका ये विजन था कि वो फोन को बेटर कर सके, वो फोन को स्मार्ट कर सके। जिस जमाने में वो आईफोन 1 जो कि 2007 में निकला था, जब वो आईफोन ओरिजिनल आईफोन लाए थे तो उनका जो मेन हाईलाइट था वो ये था कि आप उसमें ईमेल देख सकते हैं और उसमें आप फिंगर को as a pointing device use कर सकते हैं, इनपुट डिवाइस यूज कर सकते हैं, उसमें सब कुछ है, म्यूजिक भी देख म्यूजिक भी सुन सकते हैं, वीडियो भी देख सकते हैं, नेविगेशन कर सकते हैं, है ना, सर्चेस वगैरह कर सकते हैं। इंटरनेट यानी कि not baby internet but full internet. उस जमाने में क्या हुआ करता था 2007 में, मैं आपको बता रहा हूं कि जो मोबाइल इंटरनेट हुआ करता था वो कंप्यूटर वाले मेन इंटरनेट से अलग हुआ करता था। इसे वायरलेस एक्सेस पोर्टल या ऐसे वैप बोला जाता था, राइट। ये छोटी छोटी वेबसाइट पोर्टल्स हुआ करते थे जो मोबाइल में खुलते थे, ये बिल्कुल बड़े मेन वेबसाइट जैसे नहीं होते थे।
तो वेबसाइटों के दो वर्जन होते थे, एक मोबाइल वर्जन है ना, वैप डॉट करके खुलता था, और एक मेन डब्ल्यू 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 वाला version. So mobile internet main internet से अलग हुआ करता था। और नोकिया के फोन चलते थे, उसमें वही ओपेरा मिनी से जो चलता था, अगर आपने कभी चलाया तो आपको पता चल जाएगा। लेकिन जब स्टीव जॉब्स आए ओरिजिनल आईफोन को लेकर, तो इंटरनेट एक हो गया, वेब एक हो गया। मतलब जैसी वेबसाइट आपके कंप्यूटर में दिख रही थी, same as it is website आपके मोबाइल में दिख रही थी। वो बेबी इंटरनेट नहीं था, वो मेन इंटरनेट था। आप ईमेल देख सकते थे, ईमेल के आपको ईमेल आ रहे हैं। पहले क्या होता था, ईमेल देखने की लैपटॉप की जरूरत पड़ती थी। मोबाइल से ईमेल देखना एक हेडेक था और पूरा ईमेल नजर भी नहीं आता था, लेकिन आईफोन में वो आता था। तो मेरे कहने का यह मतलब है कि स्टीव जॉब्स का मेन उद्देश्य था फोन को स्मार्ट और बेटर बनाना, सस्ता बनाना नहीं। और आपको ये आपने कहावत सुनी होगी, जितना गुड़ डालोगे उतना मीठा होगा। तो अगर आप पैसा दे रहे हो तो आपको क्वालिटी मिल रही है। अगर आईफोन सस्ता हो गया तो मैं इस चीज को कह रहा हूं कि वो आईफोन रहेगा ही नहीं। ये मैं इसलिए कह रहा हूं क्योंकि सस्ते दर पर अच्छी चीज नहीं मिलती, इतनी नहीं मिलती। अगर पंद्रह हजार का आप iPhone 13 फॉर एग्जांपल अगर आप ले रहे हो तो उसकी स्क्रीन की क्वालिटी आपको वो ओलेड और वो सब नहीं दे पाएगा, राइट। बैटरी इतनी अच्छी नहीं दे पाएगा, मेटल बॉडी नहीं दे पाएगा, क्योंकि उसमें पैसा ज्यादा लगता है। तो पंद्रह हजार रुपए का फिर वो आईफोन वैसा ही हो जाएगा जैसा आपका बजट एंड्रॉयड होता है। प्लास्टिक की बॉडी, नॉर्मल टीएफटी की स्क्रीन या जो भी स्क्रीन नॉर्मल आ रही है, लो रेजोल्यूशन की स्क्रीन, ये सब हो जाएगा। इसीलिए आईफोन कभी भी ज्यादा सस्ता हो ही नहीं सकता। ये प्रीमियम स्मार्टफोन ब्रांड है, था और रहेगा। यही सच्चाई है, चाहे वो भारत में बने चाहे वो आपकी सिटी में बने, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता। आशा करता हूं आपको इसका आंसर मिल गया होगा कि आईफोन क्यों सस्ता नहीं होगा कभी भी, कितना सस्ता होगा ये मैंने आपको बता दिया। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और आपको पता है कि जो एप्पल का जो बायोनिक चिप अभी लेटेस्ट आई है, ए फिफ्टीन या कौन सी आई है, वो स्नैपड्रैगन और मीडियाटेक के सारे जो नॉर्मल प्रोसेसर आ रहे हैं उन सबसे फास्ट है, उन्हें बीट कर चुकी है। क्यों? क्योंकि उनका खुद का प्रोसेस, वो खुद का अलग बायोनिक चिप लेके चल रहे हैं, उनकी खुद की अलग लाइन है, वो महंगा आता है, इसीलिए वो मीडियाटेक और क्वालकॉम इन सबको भाई बीट कर चुका है ऑलरेडी, आप सर्च कर सकते हैं। यही वजह है, अगर बेस्ट चाहिए तो पैसा भी ज्यादा लगेगा। इस वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। साइबर सिक्योरिटी और इथिकल हैकिंग में इंटरेस्ट है, अगर आप एक इथिकल हैकर बनना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन चेक करें। टू नाइनटी नाइन रुपीज के तीन इथिकल हैकिंग कोर्सेज हैं जो आसान भाषा में आपको इथिकल हैकिंग सिखा देंगे। जरूर चेक करें उन्हें, बहुत अच्छे कोर्सेज हैं, हैकिंग सिखा देंगे आपको। चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें, ये बिल्कुल फ्री है। मैं मिलता हूं आपसे अगली वीडियो में। Thank you so much and good bye.